आज हम सीडलिंग करेंगे karele की। तो karele के बीजों को लगाएंगे। अगर इस तरीके से आप लगाएंगे जैसे आपका भाई लगाने लगा है तो इंशाल्लाह आपके पौधे खराब ही नहीं होंगे और सारे के सारे बीज आपके उगना शुरू हो जाएंगे। सिंपल जो तरीका मैं आपको बताऊंगा उस तरीके से आप इजीली काम कर सकते हैं। इसके साथ ही इसका सीज़न देखेंगे, मट्टी देखेंगे, पानी देने का तरीकाकार देखेंगे। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सीज़न की। आप इसको जनवरी, फरवरी और मार्च के अंदर इसकी इजीली सीडलिंग कर सकते हैं अपने karele के बीजों की। और आज जब हम लगाने लगे हैं तो फरवरी की सात तारीख है जब इसको मैं लगाने लगा हूँ। अगर आप भाई के चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और भाई की वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा ताकि आपके भाई का हौसला बरकरार रहे। एक छोटा सा लाइक होता है यार, वो कर दिया करें, क्योंकि माशाल्लाह व्यूज़ आ रहे होते हैं लेकिन लाइक आप लोग नहीं करते। क्यों आपको वीडियो मेरी पसंद नहीं आ रही? इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि हम इसको लगाएंगे किस चीज़ के अंदर। तो अभी जो मेरे पास ये चीज़ है, ये है एग ट्रे है, अंडों की ट्रे, गत्ते वाली ट्रे मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये, ये गत्ते वाली ट्रे इस्तेमाल करने का फ़ायदा क्या है? बहुत ज़्यादा फ़ायदा है इसको। इसके अंदर जब मैं सीडिंग कर लूँगा, जब हमारी पनीरी तैयार हो जाएगी, तीन से चार इंच के पौधे बन जाएंगे, जो हमारी ट्रे है ये सारी की सारी गल जाएगी। और फिर ईजीली मैं एक पौधे को ये नीचे से यूँ पकड़ूंगा और हाथ से मट्टी समेत यहाँ से पौधे को अलग जगह पे लगा दूंगा। और इसका दूसरा फायदा ये है कि जब हम पौधे को मट्टी समेत लगाएंगे तो पौधे हमारे मरेंगे नहीं, हंड्रेड परसेंट हमें जर्मिनेशन रेट भी मिलेगा, मतलब हमारे पौधे की जड़ें भी बाहर नहीं आएंगी। क्योंकि जो जितने भी बेल वाले पौधे होते हैं इनको अमूमन डायरेक्ट इनकी सीडलिंग की जाती है, लेकिन हम घरों में और आजकल ज़मींदार भी इसकी पनीरी तैयार करना शुरू हो गए हैं। इसके लिए अगर आप इसकी जड़ें हवा में नहीं आने देंगे तो पौधे की कारकर्दगी बहुत अच्छी रहेगी। इसीलिए कोकोपीट, पीट मॉस इस्तेमाल किया जाता है कि उसके समेत ही ज़मींदार अपने ज़मीनों के अंदर पौधों को ट्रांसप्लांट कर सकते हैं इजीली। लेकिन आप बेफिक्र हो जाएं, आपको कोकोपीट, पीट मॉस, तनवीर भाई कोई महंगे काम आपको नहीं बताएगा, जस्ट मट्टी के अंदर हम इसको लगाने वाले हैं। ले जी, ये हमारी मट्टी के ऊपर बात कर लेते हैं। मट्टी ज़बरदस्त किस्म की आपको इस्तेमाल करनी चाहिए सीडलिंग के लिए, क्योंकि सीडलिंग की बेस हमारी बनती है तब ही जाकर हमारे पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छी रहती है। अगर हमारे पौधे जो सीडलिंग वाले हैं, पनीरी वाले हैं, वो ही मरियल टाइप से होंगे तो हमें रिजल्ट भी अच्छा नहीं मिलेगा। हम इतनी मेहनत करते हैं, दो से तीन माह उसको खादें, स्प्रे, पानी और उसकी देखभाल, फिर भी हमें अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता। इसी वजह से मिलता क्योंकि हमारी पनीरी हेल्दी तौर पर तैयार हमसे नहीं होती। ये जो मट्टी है, ये मट्टी बिल्कुल फाइन किस्म की कर ली है, मतलब आम आप गार्डन सॉइल ले लें, अगर भल मट्टी नहीं है, अगर आपको नर्सरी से नहीं मिली तो गार्डन सॉइल ले लें। गार्डन सॉइल के अंदर आप बारीक सैंड को मिक्स कर लें और फिर उसको अच्छी तरह छान लें। छान कर इस तरीके से आप बना सकते हैं। लेकिन इसके अंदर मैंने एक दो और चीज़ें मिक्स की हुई हैं, इसकी मैंने अलग से वीडियो बना दी है, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के एंड पर आ रहा है, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं मट्टी बनाने की। अभी बात कर लेते हैं कि ये सीडलिंग ट्रे के अंदर मट्टी डालेंगे। लें जी, इस मट्टी को मैं डालूंगा यूं, ये देखें ये सीडलिंग ट्रे मैंने भर ली है। और एक बात का आपने ख्याल रखना है कि ये वाली अगर आप गत्ते की सीडलिंग ट्रे इस्तेमाल करेंगे तो जिस जगह पे आपने इसको रख के सीडलिंग करनी है फिर इसको उसी जगह पे रहने देना है। मैं आपको गाइड कर दूं कि जब हम इसकी सीडलिंग कर रहे हैं इसको डायरेक्ट सनलाइट के अंदर रखेंगे। मैंने डायरेक्ट सनलाइट के अंदर रख दिया, मुझे पता है कि इस जगह पे सारा दिन की धूप मेरे बीजों को लगनी है, तो इस वजह से ट्रे को मैंने इस जगह पे सेट कर दिया। नीचे टायर है, टायर के अंदर मिट्टी है और उसके ऊपर मैं ये ट्रे रख के सीडिंग कर रहा हूँ। जो पानी वगैरह गिरेगा वो मेरे नीचे वाली मिट्टी पे चला जाएगा। यूँ आपने सीडिंग ट्रे को भर के फिर इसको गीला करना है, पानी देंगे इसको। एक दफ़ा पानी हमारा अच्छी तरह मट्टी के अंदर चला गया, मैं दोबारा से फिर से पानी दूंगा इसको ऊपर से। और ये साइडों पे ये देखें मैंने ये हल्की सी क्यारी बना दी है। ये इस वजह से बनाई है क्योंकि सीडलिंग ट्रे के ऊपर पानी रुकेगा नहीं, karele ke beej ज़रा हार्ड होते हैं, उनको नमी थोड़ी सी ज़्यादा चाहिए होती है, तो इस वजह से थोड़ी सी ये क्यारी टाइप बना दी है ताकि पानी इस क्यारी के अंदर ही रहे। नहीं जी, मैंने पूरा सेटअप कर लिया है सीडलिंग को लगाने के लिए और मट्टी को देखें मैंने अच्छी तरह गीला भी कर लिया क्योंकि मुझे पता है karele ke beej हार्ड होते हैं, तो इसी तरह आपने भी करना है। आप karele के बीजों को भिगो कर एक दिन के लिए फिर नेक्स्ट डे इसकी सीडलिंग भी कर सकते हैं, लेकिन मैं भिगोता नहीं हूँ, अक्सर बीजों को मैं डायरेक्ट इसी तरीके से लगाता हूँ। लें जी, अब मैं मट्टी को करूँगा एक तीले की मदद से साइड पे और बीज को इसके अंदर रखूँगा। ये ले, बीज को कवर कितना करना होता है, तो बीज को कवर हमने जो करना होता है, बीज की जितनी मोटाई हो, बीज की जितनी मोटाई है इसके टू टाइम आप मट्टी इसके ऊपर डाल सकते हैं। ये सिंपल अंडा है, इस तरीके से आप बीजों को कवर करेंगे। ले जी, ये अब मैं सीडिंग ट्रे पे इसी तरीके से ये होल करूंगा, ये एक एक बीज इसके अंदर रखता जाऊं। अब मैं बीजों को रखूंगा इसके अंदर। ये लें, आप देख रहे हैं ना, बीज karele के थोड़ी सी गहराई में जा रहे हैं, मतलब इसके ऊपर टू से थ्री टाइम मैं मट्टी डाल दूंगा बीजों के ऊपर। इस वजह से इस तरीके से कर रहा हूँ ताकि नमी हमारे बीजों को ज़्यादा मिल सके। अब इस मट्टी से मैं ऊपर से कवर कर दूंगा। ये ले, ये हमारे बीज हो गए कवर। बीजों को हमने लगा लिया है, ऊपर से कवर भी कर लिया है। अब दोबारा से इसको हम पानी देंगे और इसके अंदर हमने अपनी नमी को बरकरार रखना है, बिल्कुल मट्टी को ड्राई नहीं होने देना। अगर बार बार मट्टी हमारी ड्राई होगी तो हमारे बीज अच्छे तरीके से उगेंगे नहीं। एक दिन में आपको दो दफ़ा भी पानी देना पड़ सकता है, क्योंकि आपको पता है फरवरी में अच्छी खासी धूप निकल रही है और हीट भी है इस धूप के अंदर, और पानी हमारा जल्दी यहाँ से उड़ जाएगा मट्टी के अंदर से, तो इस वजह से हमें दो दफ़ा भी पानी देना पड़ सकता है। अगर आपकी मट्टी थोड़ी सी ज़्यादा चीकनी टाइप है तो आपको एक दफ़ा पानी देने की ज़रूरत है। आप एक से दो दिन बाद भी पानी उसको देंगे तो फिर भी चलेगा, क्योंकि उसके अंदर अच्छी खासी नमी रहती है। जो हमारी मट्टी है, इसको जो हमने तैयार की है, ये भल मट्टी को हमने तैयार किया हुआ है, इसके लिए हर रोज़ मुझे पानी देना पड़ेगा। बेहतरीन तरीके से और सफाई से हमने अपने बीजों को लगा ली है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेशन मिली होगी। इजीली आप भी इस सीडलिंग को अपने घर के अंदर लगा सकते हैं। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।